साल 2019 में पहली बार भारत के राजनीतिक इतिहास में कांग्रेस के वर्तमान के तब के अध्यक्ष अपनी सीट से हारे, लेकिन उस वक्त कांग्रेस अकेले चुनाव नहीं लड़ी थी, समाजवादी पार्टी और बसपा के समर्थन से लड़ी थी। तो आज जिसे आप इंडिया अलायंस कहते हैं, उसको अमेठी में भारतीय जनता पार्टी ने एक मुश्त एक तरफा हराया साल 2019 में। साल 2022 में अगर आपको याद हो तो गांधी परिवार के पास ही उत्तर प्रदेश में विजयश्री का आशीर्वाद दिलवाने की जिम्मेदारी थी। तब अमेठी में भाई बहन का जोड़ा आया था कि अमेठी में भारतीय जनता पार्टी को उन्हें परास्त करना है। पांच विधानसभा क्षेत्रों में से चार विधानसभा में कांग्रेस की तब जमानत जब्त हुई थी। दूसरा, अगर वो लड़ने आते भी हैं तो क्या वो अकेले लड़ने में सक्षम हैं? तो जो नेता खुद बिना अखिलेश, बिना मायावती अपने दम पर जहां 50 साल से उनकी एक हुकूमत रही है, जहां पर उनका नाम है, रुतबा है, शोहरत है, क्या वहां आज गांधी खानदान का कोई भी व्यक्ति अकेले अपनी पार्टी के सिंबल पर लड़ने की क्षमता रखता है या रखती है?
अकेले से मतलब?
तो जिसे खुद सहारे की जरूरत है चुनाव लड़ने के लिए, वो दूसरों का सहारा क्या खाक बनेंगे?
कि अब तक कांग्रेस पार्टी ने ना अमेठी में ना रायबरेली में कोई भी उम्मीदवार तय किया है। आ, आप क्या कहेंगी? आ, चिंतन कर रहे हैं, मंथन कर रहे हैं, आ, या लास्ट मिनट में सरप्राइज smriti irani के खिलाफ राहुल गांधी आ ही जाएंगे?
देखिए, चिंता है इसलिए शायद चिंतन कर रहे हैं, और चिंता का कारण ये है कि साल 2019 में पहली बार भारत के राजनीतिक इतिहास में कांग्रेस के वर्तमान के तब के अध्यक्ष अपनी सीट से हारे, लेकिन उस वक्त कांग्रेस अकेले चुनाव नहीं लड़ी थी, समाजवादी पार्टी और बसपा के समर्थन से लड़ी थी। तो आज जिसे आप इंडिया अलायंस कहते हैं, उसको अमेठी में भारतीय जनता पार्टी ने एक मुश्त एक तरफा हराया साल 2019 में। उनकी चिंता का दूसरा कारण यह है कि साल 2022 में अगर आपको याद हो तो गांधी परिवार के पास ही उत्तर प्रदेश में विजयश्री का आशीर्वाद दिलवाने की जिम्मेदारी थी। तब अमेठी में भाई बहन का जोड़ा आया था कि अमेठी में भारतीय जनता पार्टी को उन्हें परास्त करना है। पांच विधानसभा क्षेत्रों में से चार विधानसभा में कांग्रेस की तब जमानत जब्त हुई थी। जिस कांग्रेस पार्टी को साल 2019 में चार लाख तीस हजार से ज्यादा वोट मिला था, वो कांग्रेस पार्टी 2022 में एक लाख तीस हजार के आसपास अपनी वोट में सिमट कर रह गई थी। चिंता है इसलिए चिंतन कर रहे हैं। चिंतन का कारण एक ये भी कि हाल फिलहाल में किसी ने ये जयघोष कर दिया कि एक यात्रा लेकर आप अमेठी से गुजरें तो लोगों की भीड़ उमड़ पड़ेगी। फसाना कुछ ऐसा है कि न सिर्फ पूर्व अध्यक्ष आए बल्कि वर्तमान अध्यक्ष भी आए। उनका कम्युनिकेशंस का पूरा एक कुनबा आया, कुछ ऐसे नेता भी आए जो कसीदे पढ़ते हैं खानदान के, और जब वो आए तो उनको समझ में आया कि जनता तो क्या, उनके कार्यकर्ता स्वयं उनका स्वागत करने नहीं पहुंचे थे। हाल ये हो गया कि जब यात्रा लेकर आए तो उन्हें जाकर जनपद के बाहर टोल नाके पर कार्यक्रम करना पड़ा, वहां पर भी कोई नहीं आया। हाल ऐसा कि अगर आप उनका घोषित कार्यक्रम देख लें तो वो कांग्रेस के अमेठी के जो कार्यालय में भी रुकना अपने आप को मुनासिब उन्होंने नहीं समझा। और जो वो पूरा भूगोल जानता है, सुल्तानपुर से रायबरेली के लिए उन्होंने हेलीकॉप्टर लिया। तो शायद ये एकमात्र यात्रा का एक छंद था जिसमें उन्होंने धरती पर पग नहीं धरे, जिस धरती को वो अपनी 50 साल की विरासत मानते थे। और अगर किसी को ये खुशफहमी है कि लास्ट मिनट में कैंडिडेट अनाउंस कर देंगे और मैं भौचक्की रह जाऊंगी, तो इससे ज्यादा कोई जुवेनाइल पॉलिटिकल पोजीशन हो नहीं सकता, क्योंकि हम जानते हैं अंततोगत्वा कोई तो लड़ने आएगा ही। अब उनकी क्या प्रायोरिटी है, वो उन्होंने वायनाड से अपने कैंडिडेचर को डिक्लेयर करके अमेठी को बता दिया है कि अमेठी उनकी सेकंड चॉइस है, फर्स्ट चॉइस है ही नहीं। दूसरा, अगर वो लड़ने आते भी हैं तो क्या वो अकेले लड़ने में सक्षम हैं? तो जो नेता खुद बिना अखिलेश, बिना मायावती अपने दम पर, जहां 50 साल से उनकी एक हुकूमत रही है, जहां पर उनका नाम है, रुतबा है, शोहरत है, क्या वहां आज गांधी खानदान का कोई भी व्यक्ति अकेले अपनी पार्टी के सिंबल पर लड़ने की क्षमता रखता है या रखती है?
अकेले से मतलब?
तो जिसे खुद सहारे की जरूरत है चुनाव लड़ने के लिए, वो दूसरों का सहारा क्या खाक बनेंगे?
smriti irani जी, आपने एक ही वाक्य में और शब्दों पे अगर मैं गौर करूं तो आपने कहा रखता है या रखती है, ये रखती में आपने आ,
क्योंकि मैं नहीं जानती वो किसे अनाउंस करना चाहते हैं, तो जिसका जेंडर पता नहीं, जिसका नाम पता नहीं, उसके संदर्भ में और क्या बोलूं।
अच्छा, ये आपने प्रियंका जी के बारे में नहीं कहा।
मुझे नहीं पता, लेकिन इतना जरूर पता है कि भारत के राजनीतिक इतिहास में पहली बार हुआ है कि अमेठी लोकसभा सीट से कैंडिडेट अनाउंस करने में कांग्रेस को इतना डर लग रहा है। ये तो सही है।
smriti irani जी, अ, सवाल आपसे ये भी पूछूंगी कि अमेठी में और रायबरेली में आपने कांग्रेस के जितने रीजनल उनके ऑफिस बेरर्स थे उन सबको तो बीजेपी में ले लिया। आपका बल्कि आजकल एक कैंपेन भी चल रहा है, सब पार्टियों से अपनी पार्टी में लोग ले रहे हैं, चाहे हिमाचल कांग्रेस हो, वहां से छह एमएलए आपने इंपोर्ट कर लिए, तीन इंडिपेंडेंट इंपोर्ट कर लिए। रोज सुबह शाम किसी की ज्वाइनिंग होती है, कभी कोई आम आदमी पार्टी से आता है, कभी कांग्रेस से आता है। आ, कुछ लोग सोशल मीडिया पे ये कहते हैं कि कांग्रेस मुक्त भारत तो बाद में होगा, लेकिन बीजेपी मुक्त बीजेपी ना हो जाए, सब दूसरी पार्टियों के आ जाए।
भारतीय जनता पार्टी में जब अमित शाह जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष थे तो 12 करोड़ से ज्यादा हमारा सदस्यता का अभियान था। तो जिस पार्टी की कुल संख्या 10 करोड़ से ज्यादा हो कार्यकर्ताओं की, उस पार्टी में अगर दूसरी पार्टी के पॉलिटिकल कार्यकर्ता आना चाहें, नाविका जी, ये साधारणता नहीं होता कि हर व्यक्ति राजनीति में आता है इस मंशा के साथ कि मैं अपनी पार्टी बदल दूंगा या अपनी आइडियोलॉजी बदल दूंगा। कहीं ना कहीं एक हताशा का माहौल होता है कि मैं अपने राजनीतिक दल में जिस राष्ट्रीय या फिर सामाजिक लक्ष्य के साथ जुड़ा या जुड़ी थी, उस लक्ष्य की पूर्ति नहीं हो पा रही, मेरे नेतृत्व में उतनी क्षमता नहीं है, इसलिए उनका रुझान उस नेतृत्व की तरह निश्चित होता है जो वो दमखम रखता है नेशनल इश्यूज पे या प्रदेश के इश्यूज पे या फिर कुछ सामाजिक विषयों पर डिलीवर करना ऑन गवर्नेंस। तो अगर नरेंद्र मोदी के नेतृत्व को देखते हुए कुछ लोग आना चाहते हैं तो क्या ये उनका लोकतांत्रिक अधिकार नहीं है? लोकतांत्रिक अधिकार है, लेकिन मुख्यतः ये कहना कि हम भाजपा के स्वाभाविक कार्यकर्ताओं और उनके कार्यशैली से पूरी तरह से विमुक्त हो जाएंगे, ये मुझे लगता है कि थोड़ा फूलहार्डी होगा, क्योंकि हम देश की नहीं विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी हैं। आज चिंता उनको करनी चाहिए जिनका अपना घर वो समेट नहीं पा रहे, जो स्वयं राष्ट्र के उन्नति के लक्ष्यों तक ना पहुंच पा रहे हैं, ना कोई दर्शन दे पा रहे हैं। ये उनकी चिंता का विषय है, हमारा नहीं।
आपने कहा अगर गांधी खानदान दिल्ली में होता तो क्या वैक्सीन लगती, अगर गांधी खानदान दिल्ली में होता तो क्या राम मंदिर बनता, अगर गांधी खानदान होता तो क्या 370 हटता। कांग्रेस ने जवाब में कहा है कि मोदी सरकार के रहते चीन हमारी जमीन कब्जा करके बैठ गया है, मोदी सरकार के रहते रोजगार कहाँ है, मोदी सरकार के रहते सामाजिक न्याय नहीं हो सकता क्योंकि वे जाति नहीं गिन रहे, मोदी सरकार के रहते लोकतंत्र नहीं बच सकता क्योंकि ईडी सीबीआई जैसी संस्थाएं उनकी नजर में वसूली भाई हैं। आप क्या जवाब देंगे?
क्योंकि बहुत सारे सवाल किए हैं तो मेरे तीन सवालों का तो जवाब ही नहीं दिया। क्या गांधी खानदान होता तो राम मंदिर बनता? नहीं बनता, क्योंकि गांधी खानदान सत्ता में था और उन्होंने ही एफिडेविट दिया था कि भगवान राम का कोई अस्तित्व नहीं है। क्या गांधी खानदान होता तो धारा 370 हटती? गांधी खानदान था तब धारा 370 नहीं हटी, और जब नरेंद्र मोदी धारा 370 हटा रहे थे तब गांधी खानदान के ही नुमाइंदों ने कहा कि धारा 370 हट नहीं सकती, मोदी ने हटा कर दिखाया। जब गांधी खानदान था तब क्या कोविड जैसी विषम परिस्थिति आई? नहीं आई। कोविड जैसी विषम परिस्थिति भगवान की कृपा है तब आई जब नरेंद्र मोदी जैसा नेता था जिसने ना सिर्फ वैक्सीन को हिंदुस्तान में बनाने के लिए प्रोत्साहन दिया हमारे साइंटिफिक समुदाय को, बल्कि साथ ही हिंदुस्तानियों तक वैक्सीन पहुंचाकर उन्होंने 160 देशों में वैक्सीन मैत्री का प्रमाण दिया।
गांधी खानदान जब था तो क्या हम इंटरनेशनल बाजार में वैक्सीन की लाइन में लगते थे? लगते थे। ये सत्य है, इसको आप कैसे झुटला सकते हैं?
तो जो उनके।
और जहां तक गांधी खानदान और उनके नुमाइंदों के प्रश्नों की झड़ी का सवाल है, आप खाएं पैसा और आपके खिलाफ कार्रवाई ना हो, क्या ये संभव है?